आज हम लोग इस वीडियो के अंदर एस ठीखने बले हैं कि आप आपनी email id के अंदर से एक साथ एक से ज़्यादा mail को किस तरह से delete कर सकते हूँ तो आपको मालूम नहीं है कि किस तरह से आप एक साथ email id के अंदर से एक से ज़्यादा mail को कैसे delete कर सकते हूँ तो आप इस ब्रू को लाफ सक देखते रहे हैं तो आपको यह पर सबसे पहले जो करना है आपको आपकी जो इमिल आइडी है उसे ओपन कर लेना है ओपन करने के बाद आपको यह पर जो करना है उस मेल कीप और आपको थोड़े दे टाच करके रखना है जिसे आप डिलिट करन चाहते हो अगर आप उस मेल की उपर क्लिक कर दोगे तो आपके पास मेल नहीं होगा आपके पास मेल जो है उपन हो जाएगा इसलिए आपको यहां पर उस मेल की लोगो की उपर क्लिक करना है जिसे आप डिलिट करना चाहते हो तो इस तरह से आप यहां से एक एक करके उन सारे mail को select कर लेना जिसे आप अपने email id के अंदर से delete करना चाहते हो select हो ज़ने के बाद आप यहाँ पर उपर की तरब जो delete का logo देख पर हो आपको इसकी पर click करना है इन सरे mail को delete करने के लिए आप जैसे इसकी पर click करोगे तो आपके email id के अंदर से वो सारे mail एक साथ delete हो जाएगा जिसे आपने select किया था तो इस तरह से आप बहुती आसानी से email के अंदर से एक से ज़्यादा email को delete कर सकते हो जो email आपकी कोई काम का नहीं है उन सारे mail को आप यहां से इस तरह से एक साथ delete कर सकते हो और इसके अलाबा मैं आपको बता दू अगर आपसे गलती से कोई भी important mail डिलिट हो जाता है तो आप उस mail को किस तरह से recover कर सकते हो उसकी उपर भी मैं एक पहले से वीडियो बना के आपनी चलेंग के उपर डाल के रखा है आप चाहो तो उस वीडियो को देख सकते हो उस वीडियो का link आपको आई बोटोन पर और description पर मिल जाएगा आप उस link को follow करके आप बहुत यह आथने से उस वीडियो को देख सकते हो तो उमिद करता हो एक वीडियो आपके लिए कापी helpful रहा है इंडिक्स्टिंग टोपी के साथ तब तक के लिए जाहिंद बंदे मतरम